Hello, I hope you are well. तो बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, और आज के लेक्चर में हमने पढ़ना है chapter real numbers class 10th NCERT exercise 1.3 की एग्जाम्पल 11th। तो बच्चों एग्जाम्पल जो हमारी 11th है इसकी स्टेटमेंट है show that 3 under root two is irrational. तो बच्चों यहाँ पर हमने शो करना है कि हमारा ये जो नंबर है 3 अंडर रूट टू ये एक Irrational Number है। अब बच्चों जैसे कि हमने अभी पीछे क्वेश्चंस किए हैं, एग्जाम्पल हमने 10 कंप्लीट की है, साथ में हमने एग्जाम्पल 9 भी कंप्लीट की थी, तो उसी वे में हमने इस क्वेश्चन को भी, इस एग्जाम्पल को भी हमने शो करना है। ओके, तो देखें अगर आपको एग्ज़ाम में सिर्फ इतनी स्टेटमेंट आ जाए, जैसे कि मैंने आपको पिछली एग्जाम्पल्स में बताया था कि अगर आपको एग्ज़ाम में सिर्फ इतनी स्टेटमेंट आ जाए तो सबसे पहले आपको अंडर रूट टू को Irrational Number शो करना होगा। जैसे कि हमने एग्जाम्पल 9 में अंडर रूट थ्री को एग्जाम्पल Irrational Number शो किया था। फिर उसके बाद हमें क्या करना होगा, जैसे कि जब हमने अंडर रूट टू को Irrational Number शो कर लिया तो उसके बाद बच्चों फिर हमें थ्री अंडर रूट टू को, जो मैं अभी प्रोसीजर यहाँ करवाऊंगा वो करके थ्री अंडर रूट टू को Irrational Number शो करना होगा। ठीक है, तो आप ये देखिए कि जैसे हमने जिस वे में अंडर रूट थ्री को Irrational Number शो किया था, उसी तरह उसी तरीके से उसी वे में हम अंडर रूट टू को Irrational Number शो कर सकते हैं। और ये अंडर रूट टू वाला जो हमारा पार्ट है ये आपको एक्सरसाइज में भी दिखेगा, क्योंकि एक्सरसाइज में एक क्वेश्चन है वन अपॉन अंडर रूट टू, जहां पर हमने उसको Irrational Number शो किया हुआ है। ओके, तो बच्चों यहाँ पर चलो हम स्टार्ट करते हैं कि अगर सिर्फ इतना क्वेश्चन आ जाए और आपको साथ में यहाँ पर कुछ फर्दर स्टेटमेंट्स भी गिवन हो, जैसे कि under root two is an irrational number, आपको गिवन हो ये कंडीशन कि अंडर रूट टू हमारा Irrational Number है, तो आपने फिर उस कंडीशन में जो मैं अभी कराऊंगा आपने वहीं से क्वेश्चन को स्टार्ट करना है और उसका सोल्यूशन करना है एग्जाम में। ठीक है, तो बच्चों चलो हम करते हैं। तो इससे पहले आप अगर इस एग्जाम्पल को करने जा रहे हो तो एग्जाम्पल जो 10 है वो भी एक बार वॉच कर लेना, तब आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा। ओके, तो बच्चों यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेट करेंगे बच्चों कि जो नंबर हमें गिवन है ये एक रैशनल नंबर है और इसको हम गलत प्रूव करेंगे कि वो रैशनल नंबर नहीं है। तो बच्चों यहाँ पर हम लेट करते हैं कि let three under root two is a rational number. ठीक है, यहाँ पर बच्चों हमने क्या लिखा है कि थ्री अंडर रूट टू हमारा एक Irrational Number है, I am sorry rational number है। अगर थ्री अंडर रूट टू हमारा रैशनल नंबर है तो बच्चों ये इस कंडीशन को फॉलो करेगा कि three under root two this is equal to a upon b. और बच्चों यहाँ पर ए और बी हमारे क्या होंगे, Coprime number होंगे। कि वेयर, आप यहाँ लिख सकते हो कि where a and b are coprime number, where a and b are coprime numbers, coprime numbers, okay, numbers and b not equal to zero. और बच्चों जो हमारा बी है वो जीरो के नॉट इक्वल होगा, मतलब जीरो नहीं हो सकता। ओके, अब बच्चों इसको हम सॉल्व करेंगे और बच्चों सॉल्व करने के लिए देखें हमें क्या करना होगा कि हम सिर्फ अंडर रूट टू को लेफ्ट हैंड साइड में अलोन रखेंगे और यहाँ पर इसके साथ जो थ्री है इसको हम ट्रांसफर कर देंगे राइट हैंड साइड में। तो बच्चों ये हमारा बन जाएगा under root three this is equal to a upon three b, क्योंकि थ्री हमारा है वो लेफ्ट हैंड साइड में मल्टीप्लाई हो रहा है, अगर वो इक्वल के राइट हैंड साइड में जाएगा तो वो डिवाइड हो जाएगा और हमारा बन जाएगा ए अपॉन थ्री बी। अब बच्चों हमारे पास ये वाली फॉर्म आ चुकी है, इसको हम बॉक्स में बंद कर लेते हैं। और जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल टेन में बताया था कि ए और बी हमारे Coprime number तो हैं, लेकिन जो हमारे Coprime number होते हैं वो भी इंटीजर्स होते हैं और इंटीजर्स का रेशो, मतलब अगर हम इंटीजर्स को इंटीजर्स को बेशक वो हमारे पॉजिटिव इंटीजर्स हो या फिर नेगेटिव इंटीजर्स हो, अगर उनको हम p अपॉन क्यू की फॉर्म में शो करते हैं, लिखते हैं, तो बच्चों वो हमारे क्या रिप्रेजेंट करते हैं, रैशनल नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं, वो हमारे रैशनल नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, तो इसलिए a अपॉन थ्री बी, यहाँ पर a और b भी हमारे इंटीजर्स हैं और ये रेशो की फॉर्म में है, तो इसलिए यहाँ पर a अपॉन थ्री बी हमारे बच्चों क्या होंगे, रैशनल नंबर होंगे। ओके, तो बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे कि here a upon three b is a rational number. और बच्चों ये रैशनल नंबर क्यों है, इसका रीजन भी हमने बताना है, बिकॉज ए और बी हमारे इंटीजर्स हैं। ठीक है, तो बच्चों यहां पर हम लिख देंगे because A and B are integers. और अगर बच्चों ए अपॉन थ्री बी हमारा रैशनल नंबर है तो a upon three b under root two के इक्वल है। अगर ये रैशनल नंबर होगा तो जाहिर बात है कि अंडर रूट टू भी हमारा रैशनल नंबर होगा। तो बच्चों इसकी वजह से हम यहाँ पर लिख सकते हैं therefore under root two is a rational number. लेकिन बच्चों हमें पता है कि जो अंडर रूट टू है वो Irrational Numbers है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि जैसे हमने अंडर रूट थ्री को Irrational Number प्रूव किया था, वैसे ही हम अंडर रूट टू को भी Irrational Number प्रूव कर सकते हैं। और आपको एक बात और बता दूं कि हमारे अंडर रूट के अंदर जब भी यहाँ पर कोई हमारा प्राइम नंबर होता है, ठीक है, कौन सा नंबर होता है, प्राइम नंबर होता है। मैंने आपको इंट्रोडक्शन की वीडियो में बताया था कि अंडर रूट के अंदर यहाँ पर अगर प्राइम नंबर हो तो वो हमारा हमेशा Irrational Numbers ही होगा। और बच्चों हमारे प्राइम नंबर कौन से होते हैं, जैसे कि टू, वो नंबर जो कि वन पर और या फिर खुद पर, इटसेल्फ, खुद के टेबल पर आते हैं, तो इस टाइप के नंबर को हम बोलते हैं प्राइम नंबर। जैसे कि हम बात करें थ्री की, तो बच्चों थ्री भी हमारा जो है वो वन के टेबल पर आता है, वन थ्री ज़ा थ्री, और खुद के टेबल पर आता है थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। अगर हम बात करते हैं बच्चों फोर की, तो फोर हमारा वन के टेबल पर आता है, टू के टेबल पर आता है और खुद के फोर के टेबल पर आता है। तो बच्चों ये हमारा, ये हमारा प्राइम नंबर नहीं है, ये हमारा कॉम्पोसाइट नंबर है, ठीक है। तो वो नंबर जैसे कि सेवन हो गया या फिर नाइन हम नहीं ले सकते, क्यों? क्योंकि नाइन हमारा वन के टेबल पर आता है, थ्री के टेबल पर आता है और खुद के नाइन टेबल पर आता है। आप ये कह सकते हो कि ऐसे नंबर जिनके सिर्फ दो फैक्टर हों, एक वन और एक वो खुद इटसेल्फ, तो उस टाइप के नंबर को हम क्या बोलते हैं, प्राइम नंबर्स। क्या बोलते हैं, प्राइम नंबर्स। ओके, जैसे कि हमारे पास यहाँ पर सेवन हो गया, इलेवन हो गया, थर्टीन हो गया, सेवनटीन हो गया और नाइनटीन हो गया, ट्वेंटी थ्री हो गया एंड सो ऑन, ठीक है। तो बच्चों अगर हम प्राइम नंबर्स के ऊपर अंडर रूट अप्लाई कर दें, मतलब अंडर रूट टू और अंडर रूट थ्री, तो बच्चों ये सारे हमारे क्या बन जाएंगे, Irrational Numbers. तो उसी तरह अगर हम यहाँ पर देखें, वैसे तो हमने इसको प्रूव करना है, जैसे कि हमने अंडर रूट थ्री को Irrational Number प्रूव किया था, लेकिन डायरेक्टली अगर आप प्रूव नहीं करना चाहते, आपको यहाँ पर अगर कंडीशन मेंशन है कि आपको गिवन है कि under root two irrational number है, या फिर आपको डायरेक्टली पता होना चाहिए कि सिर्फ प्रूव करने के अलावा हम किस और तरीके से ये बता सकते हैं कि अंडर रूट टू या फिर हमें कोई नंबर गिवन है वो Irrational Numbers है या नहीं है। तो मैंने आपको बता दिया कंडीशन कि अगर हमारा अंडर रूट के अंदर प्राइम नंबर हो तो वो हमारा हमेशा Irrational Numbers होगा। तो बच्चों यहाँ पर हम लिख देंगे But but we know that we know that under root two is an irrational number, is an irrational number, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं बच्चों कि अंडर रूट टू हमारा Irrational Number है, इसलिए जो हमने यहाँ पर लेट किया था वो हमारा रॉन्ग है। तो बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे therefore our assumption, our assumption is wrong. और बच्चों हमने क्या लेट किया था कि जो हमारा थ्री अंडर रूट टू है वो एक रैशनल नंबर है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे our assumption is wrong, therefore three under root two is not a rational number, not a rational number. अगर बच्चों ये रैशनल नंबर नहीं है तो ये कौन सा नंबर होगा, Irrational Number. तो इसके साथ हम लिख देंगे hence it is, it is a, it is an irrational number. Okay, तो बच्चों ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर आ गया और I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। ये बच्चों हमारा रफ पार्ट है, ठीक है, इसको छोड़ के आप सब उतार लेना, अगर चाहो तो इसको भी आप नोट कर सकते हो, ठीक है। तो बच्चों I hope कि आपको एग्जाम्पल 11 समझ आई होगी। तो देखो यहाँ पर मैं एक बार आपको समराइज कर देता हूँ कि हमने क्या-क्या किया है। देखिए हमें एक नंबर गिवन था थ्री अंडर रूट टू और हमने शो करना था कि वो Irrational Number है। तो सबसे पहले हमने लेट किया कि थ्री अंडर रूट टू हमारा एक रैशनल नंबर है और अगर वो रैशनल नंबर है तो वो ए अपॉन बी के इक्वल होगा और ए और बी यहाँ पर Coprime numbers होंगे और बी नॉट इक्वल टू जीरो होगा। हमने बच्चों क्या करना है, इसको अरेंज करना है इस फॉर्म को, और हमने अंडर रूट वाले नंबर को, मतलब अंडर रूट वाले पार्ट को हमने अलोन रखना है किसी भी साइड, लेफ्ट हैंड साइड या फिर राइट हैंड साइड। बच्चों हमारी ये फॉर्म बन जाएगी under root two, this is equal to A upon three B. उसके बाद बच्चों ए और बी की अगर हम वैल्यू कोई भी इंटीजर्स पुट करते हैं तो हमारे पास हमेशा रैशनल नंबर ही आएगा, क्योंकि जो इंटीजर्स का रेशियो होता है वो क्या होता है, रैशनल नंबर होता है। ओके, तो यहाँ पर बच्चों हम कंडीशन लिख देंगे कि here A upon three B is a rational number because A and B are integers. ठीक है, अगर बच्चों ए अपॉन थ्री बी हमारा रैशनल नंबर है और A, A upon three B under root two के इक्वल है, तो बच्चों जाहिर बात है कि अंडर रूट टू भी हमारा क्या होगा, रैशनल नंबर होगा। तो इसलिए इस कंडीशन की बदौलत हम लिख देंगे यहाँ पर कि under root two is a rational number. लेकिन बच्चों हमें पता है कि बट वी नो डैट कि under root two is an irrational number, तो जो हमने अज्यूम किया था बच्चों, लेट किया था, वो गलत है कि अवर अजम्पशन इज रॉन्ग। ठीक है, therefore Three under root two is not a rational number. जो हमने यहाँ पर लेट किया था वो गलत बात थी, ठीक है। तो अगर थ्री अंडर रूट टू हमारा रैशनल नंबर नहीं है तो वो कौन सा नंबर होगा, Irrational Number होगा। तो बच्चों यहाँ पर हम लिख देंगे hence it is an irrational number. Okay, तो बच्चों आई होप कि आपको क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ मतलब कि एग्जाम्पल इलेवन आपको समझ आ गई होगी। अगर कुछ प्रॉब्लम्स हो तो मुझसे पूछ लेना। Thank you so much. Okay.
Please subscribe my channel. Thank you.